15 जून की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। शक्तिकांत दास, जो कि आरबीआई गवर्नर हैं भारत के, सेंट्रल बैंकिंग संस्थान जो लंदन में स्थित है, इसके द्वारा गवर्नर ऑफ द ईयर नामित किया गया। 2015 में रघुराम राजन को भी नामित किया जा चुका है इस सम्मान के लिए, तो ये दूसरे प्राप्त करता है आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास। राजा या रजा परबा, ये एक पर्व है, त्यौहार है, फसलोत्सव है या कृषि संबंधित उत्सव है, कहाँ का? उड़ीसा में मनाया जाता है। 111वां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित हुआ। आपको पता है कि आईएलओ का जो मुख्यालय है, विश्व श्रम संगठन का जो मुख्यालय है, वो कहाँ है? जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में ही स्थित है। यहाँ पर 111वां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन भी आयोजित हुआ। भूपेंद्र यादव जो कैबिनेट मंत्री हैं भारत के, इन्होंने इसमें भाग लिया और संबोधित किया। वैश्विक दासता सूचकांक 2023 ये हाल ही में आईएलओ के द्वारा तैयार किया गया और वॉक फ्री के द्वारा इसको जारी किया गया। इसके अनुसार जी ट्वेंटी जो देश हैं आधुनिक गुलामी को बढ़ावा दे रहे हैं। भारत में 11 मिलियन लोग आधुनिक गुलाम की श्रेणी में आते हैं। ये दो आंकड़े इससे संबंधित आप लोग याद रखिएगा। प्रधानमंत्री मोदी 21 जून से 24 जून तक अमेरिका के दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वे अमेरिकी संसद को भी, अमेरिकी कांग्रेस को दूसरी बार संबोधित करेंगे और दूसरी बार संबोधित करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री हो जाएंगे, अमेरिकी कांग्रेस को दूसरी बार संबोधित करने वाले। चेन्नई में एक्सप्रेस एवेन्यू रायपेटा, इसमें स्क्वैश विश्व कप आयोजित हो रहा है, जिसमें आठ टीमें भाग ले रही हैं। तेरह से सत्रह तारीख तक, तेरह जून से सत्रह जून तक ये प्रतिस्पर्धा चलेगी। When climate change turns violent, ये एक मूवी है, डॉक्यूमेंट्री फिल्म है। इसकी निर्देशक हैं वंदिता सहारिया। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन का स्वास्थ्य श्रेणी में, सबको स्वास्थ्य श्रेणी में इसको पुरस्कार प्रदान किया गया और पुरस्कार प्राप्त करने वाला एकमात्र भारतीय जो फिल्म थी वो यही थी। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।